सरोज सिंह जी, मेरा सीधा सवाल आपसे यह है कि आखिरकार महागठबंधन में चल क्या रहा है? महागठबंधन में RJD कितनी सीटें Congress को देना चाह रही है? पहला सवाल मेरा आपसे यह है। और दूसरा, pappu yadav और तारिक अनवर पे जिस तरीके का पेच फंसा है और Congress के तरफ से भी भारी रिएक्शन देखने को मिल रहा है, इसके मायने क्या है?
तो देखिए, महागठबंधन में तो जो आपने कुर्ता फाड़ होली की बात की, महागठबंधन में ही बहुत सारी चीरफाड़ अभी हो रही है। लालू प्रसाद दिल्ली में है, तेजस्वी यादव दिल्ली में है, जैसा आप बता चुके हैं। क्योंकि महागठबंधन में राजद के नेताओं को ये उम्मीद नहीं थी कि Congress इतना हार्ड स्टेप भी ले सकती है। उनको लगता था कि छह सीट सात सीट पर Congress मान जाएगी और जो सीटें हम उनको देंगे उन सीटों पर वो मान जाएंगे। लेकिन जैसे ही pappu yadav की एंट्री हुई Congress में, सारा समीकरण बदल गया। pappu yadav को लेके Congress को लगता है कि Congress अपने हिसाब से चीजों को डायरेक्ट कर सकती है महागठबंधन के अंदर। इसीलिए pappu yadav का ट्वीट की चर्चा आपने की कि मर जाएंगे, पूर्णिया नहीं छोड़ेंगे। अब Congress के नेताओं की कल जो बैठक हुई और आज सवेरे सवेरे जो Congress के नेताओं से मेरी बातचीत हुई है, उनका कहना है कि देखिए आठ सीटें तो Congress देने के लिए तैयार है, लेकिन हमने दस की मांग की है, नौ पर हम समझौता करेंगे, लेकिन सीट वही लेंगे जो हम चाहेंगे। RJD, lalu yadav, तेजस्वी यादव जो सीट हमको दे देंगे वो हम ले लेंगे, ये संभव नहीं है, नहीं तो हमारा प्लान बी भी तैयार है। तो ये Congress का स्टैंड है। हम दस लेंगे मांग रहे हैं, नौ तक हम मान जाएंगे, लेकिन नौ सीटें वही लेंगे जो हम चाहते हैं, जिसमें पूर्णिया की भी सीट है, उसमें कटिहार की भी सीट है, और कहा जा रहा है कि औरंगाबाद सीट में भी उम्मीदवार बदलने की बात कही जा रही है कि आप बदल दीजिए, अभी भी कुछ नुकसान नहीं हुआ है, अट्ठाईस तारीख तक नॉमिनेशन का डेट है, आप बदलिए। लेकिन सारी चीजें अब संभव लगता नहीं पंकज भाई कि Congress की ये मांगों को इस स्टेज पर आके लालू प्रसाद या तेजस्वी मानेंगे। देखिए, पूर्णिया वाले में एक बात हुई थी कि मधेपुरा लड़ जाएंगी bima bharti, पूर्णिया में pappu yadav रह जाएंगे, लेकिन bima bharti को लेकर, चूंकि bima bharti की एंट्री ही इसीलिए कराई गई कि पूर्णिया में pappu yadav को रोका जा सके। देखिए, हम आपको बताएं, अंदर की भी बात बताएं कि Congress के बहुत सारे नेता जो नाराज हैं pappu yadav से, वो भी चाहते थे कि pappu yadav के रास्ते में रुकावट आ जाए, और वो रुकावट bima bharti के रूप में पूर्णिया में आई। इसीलिए ये कह देना कि bima bharti सुपौल शिफ्ट कर जाएगी और pappu yadav के लिए मैदान छोड़ दिया जाएगा, ये फिलहाल दिखता नहीं है। pappu yadav की राह में दिक्कत है। pappu yadav सुपौल नहीं जा सकते हैं कि उनको भी मालूम है सुपौल में उनकी राह बहुत मुश्किल है, जीतना बहुत ही मुश्किल है सुपौल में। पूर्णिया में भी उम्मीद की किरण है, पूर्णिया ही एक ऐसी सीट है, इसीलिए pappu yadav ने जीत का ये जीत किया है। अभी वो बागडोगरा पहुंचे हैं, बागडोगरा से थोड़ी देर में वो पूर्णिया भी आएंगे। पूर्णिया में आज शाम शाम कोई बड़ा ऐलान भी वहां कर सकते हैं। लेकिन Congress के जो दिमाग है, वो जो लाइन है वो क्लियर है हम नौ सीटें लेंगे, लेकिन वही सीट लेंगे जो हम चाहते हैं, वरना कुछ रास्ता प्लान बी भी हमारे पास तैयार है। ये Congress का एकदम क्लियर कट स्टैंड है।